नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करूंगा कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी के अपडेट के बारे में। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा टाइटन्स कंपनी के बारे में। देखिए, टाइटन एक ऐसे कंपनी है जिसके ऊपर बहुत पहले से ही राकेश झुनझुनवाला जी इन्वेस्टमेंट करके रखे हैं। आज भी उनके पास होल्डिंग्स है। हाँ, उनका देहांत होने के बाद उनके वाइफ के नाम में सारे शेयर ट्रांसफर हो चुके हैं। तो टाइटन के ऊपर मैं हमेशा बुलिश हूँ एज ए लॉन्ग टर्म के लिए। तो टाइटन के ऊपर मैं बातचीत आज क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि टाइटन के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट्स आया, जो अपडेट्स आपके साथ मैं शेयर करना चाहूँगा। तो चलो सबसे पहले अपडेट्स देख लेता हूँ। देखिए, सारे कंपनीज का क्वार्टरली रिजल्ट आ रहा है। तो क्वार्टर वन का रिजल्ट जल्द से जल्द आने वाले हैं, इस कंपनी का भी, टाइटन का भी। तो टाइटन का जो रिजल्ट है वो यहाँ पे देखा जाए तो अपकमिंग ये जो, ये जो क्वार्टर का क्वार्टर वन का रिजल्ट है, ये बताया जा रहा है कि Titan company reported 8.6 net profit margin और वो भी 20.49% का डिविडेंड पे आउट। तो कंपनी जो रिजल्ट पब्लिश करेंगे उसके साथ साथ जो डिविडेंड पे आउट देंगे, इस तरीके से कुछ डिविडेंड पे आउट कंपनी देने वाला है। तो मेरे हिसाब से टाइटन कंपनी के ऊपर जो यहाँ पे रिपोर्ट्स पब्लिश किया गया कि अपकमिंग जो क्वार्टर्स है उस क्वार्टर्स के जो रिजल्ट है वो कुछ अच्छा खासा रिजल्ट होने वाला है। तो मेरे हिसाब से टाइटन कंपनी के ऊपर आपको जरूर फोकस होना चाहिए, क्योंकि इस कंपनी जो, जो हिस्ट्रिकल जो डेटा है उसके हिसाब से बात करूं तो कंपनी के ऊपर लाइफ टाइम हाई के ऊपर कंपनी ट्रेड कर रहा है। और जब इस कंपनी ने इस तरीके से कुछ पैटर्न्स क्रिएट किया तो मैं आपके साथ शेयर भी किया हूँ कि इस पैटर्न्स के ऊपर कंपनी के ऊपर एक बड़ा धमाका हो सकता है। और यहाँ पे इजीली देखिए, यहाँ पे क्या बना, एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल बना छोटा सा, और यहाँ पे ब्रेकआउट भी दिया और ब्रेकआउट कंफर्म भी किया। और मेरे जो, जो इस कप का जो स्टेन था उस रेंज के हिसाब से दिखा दूँ तो 18% का गेन यहाँ पे मिल सकता है। तो 18% का टारगेट यहाँ पे मिलने का चांसेस है। इस बेसिस में देखा जाए तो कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा टारगेट रेशियो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो टाइटन कंपनी के ऊपर जरूर आप फोकस रखिएगा as a long term investor, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर सिर्फ एक ही बात कहूँगा, देखिए बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन पहले भी निवेश जितने करके रखे थे आज भी निवेश करके रखा। क्यों रखा? क्योंकि उसको पता है कि इस कंपनी के ऊपर माल बेचूंगा तो कहाँ पे निवेश करूंगा, क्योंकि इस कंपनी ने कंटिन्यूसली अगर देखेंगे कंटिन्यूसली कंपनी 28% 30% के ऊपर रिटर्न दिया है। जो कंपनी सालाना आपको 30% का रिटर्न दे रहा है, इससे बड़ी चीज़ और क्या हो सकते हैं। एक म्यूचुअल फंड वाले म्यूचुअल के म्यूचुअल फंड के ऊपर निवेश करेंगे तो 15% तक आपको रिटर्न मिलने का चांसेस है। तो वही म्यूचुअल फंड कंपनी इसके ऊपर निवेश करके 15% प्रॉफिट कमा रहा है और आपको दे रहा है 15%। तो ये बात आप याद रखिएगा, इस तरीके से कंपनी के ऊपर आपको लॉन्ग जर्नी के लिए हमेशा रहना चाहिए। बाकी आपके जो राय है उस हिसाब से जरूर काम करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में डिस्कस करूँ।
उसका नाम है PIDILITE इंडस्ट्रीज़। देखिए PIDILITE इंडस्ट्रीज़ इंडिया के सबसे बड़ा लीडिंग केमिकल इंडस्ट्रीज़ कंपनी है। साथ ही साथ इस कंपनी अधिसब इंडस्ट्रीज में, मतलब जो ग्लू गम प्रोडक्ट बनाते हैं उस इंडस्ट्रीज में कंपनी लीडर्स है। और एक चीज़ मैं बता दूं, कंपनी का मार्केट कैप एक, एक लाख थर्टी फोर थाउजेंड मतलब one lakh thirty four thousand crore के आसपास है। कंपनी का पी रेशियो अभी बहुत हाई है। कितना हाई है वो मैं आपको अगर दिखा दूं तो देखेंगे कंपनी लगातार पी रेशियो को हाई करते जा रहा है। एक ही रेंज के ऊपर कंपनी का पी रेशियो फंस चुके हैं। तो देखिए दो तरीके से सिनेरियो हो सकते हैं, इस पी रेशियो को तोड़कर ऊपर जा सकते हैं और यहाँ पे नीचे भी आ सकते हैं। बहुत सारे कंपनीज के पी रेशियो 300 तक भी गया, तो इसका मतलब इस कंपनी का पी रेशियो भी हाई हो सकते हैं। मगर मार्केट में कभी भी कोई भी करेक्शन मूड दिखे तब इस कंपनी के ऊपर शेयर में गिरावट देखने को मिल सकता है। ऐसे नहीं कि कंपनी अचानक गिर जाएगा, ऐसे हो नहीं सकता कि क्योंकि ये बहुत बड़ा और लार्ज एक ब्लू चिप मतलब ब्लू चिप टाइप कंपनी है। तो इस कंपनी के ऊपर आपको फोकस जरूर रखना चाहिए क्योंकि कंपनी की जो स्ट्रेंथ है बहुत स्ट्रांग है, चाहे वो आर ओ सी, आर ओ ई, साथ ही साथ जो डेप्थ है, सब कुछ डेप्थ एकदम जीरो के आसपास है और एनुअली इनकम भी बहुत शानदार है। तो मेरे हिसाब से ये जो कंपनी है इस कंपनी का स्ट्रेंथ बहुत स्ट्रांग देखने को मिला है। तो कंपनी का आर ओ सी, आर ओ ई तीन साल में भी बहुत स्ट्रांग है और ईबिटा मार्जिन भी 65 के आसपास देखने को मिला। तो ओवरऑल कंपनी का जो क्वार्टरली जो रिजल्ट है, सॉरी जो प्रॉफिट है ईयरली, जो उसके बारे में बात करूँ तो प्रॉफिट एंड लॉस ईयरली में देखा जाए तो कंपनी इस बार हाईएस्ट सेल दिखा चुके हैं और एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल किया है और इस बेसिस में कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन इस बार इंक्रीज जरूर हुआ। तो छोटा मोटा करके भी इंक्रीज हुआ, मगर कंटिन्यूसली देखिए हर साल में कंपनी खुद का जो प्रॉफिट है वो लगातार इंक्रीज करते जा रहा है, लगातार। तो इस बेसिस में इस कंपनी के ऊपर बहुत बुलिश ट्रेंड आपको सोचना चाहिए। और एक चीज़ मैं आपको और भी बता दूं, कंपनी की जो रिजर्व है वो लगातार ग्रोथ हुआ और कंपनी की जो बोरिंग्स है वो भी यहाँ पे पॉजिटिव में है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फिक्स जो सी डब्ल्यू आई पी के बारे में बात करूँ तो कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस के बारे में बात करूँ तो कंपनी का इस बार 400 करोड़ के आसपास कंपनी खुद के बिजनेस के ऊपर लगा के रखा पैसा। तो वो पैसा अभी कंप्लीट मतलब वो प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के बाद वो डायरेक्टली जो पैसा है वो आपको फिक्स एसेट में दिखेगा। तो ये सारे पॉइंट्स एक प्लस पॉइंट के हिसाब से देखने को चाहिए और मेरे हिसाब से एक पॉजिटिव पॉइंट्स भी है। तो तो रही बात कंपनी के चार्ट पैटर्न का, तो उसके बारे में डिस्कशन करूँ तो देखिए यहाँ पे कुछ चार्ट पैटर्न इस तरीके से क्रिएट हुआ। मैं आपको कुछ लेवल्स मेंशन किया था, वो लेवल्स इजीली अचीव किया। जैसे देखिए पहले कंटिन्यूसली इस सपोर्ट को वो रिटेस्ट किया, यहाँ पे कुछ टाइम बिताया, उसके बाद यहाँ पे बिग वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दिया और मैं आपको ये भी मेंशन किया था कि ये जो रेंज है, इस रेंज को ब्रेकआउट करना पड़ेगा, तभी आपको नेक्स्ट जो लेवल है वो 2605 तक जाएगा। तो इजीली 2605 तक अचीव किया इस लेवल को। तो यहाँ पे कुछ टाइम बिताया, एक वॉल्यूम क्रिएट किया। अभी जो ट्रेंड बना, अभी जो ट्रेंड बना एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड बना, वो किस तरीके से है ध्यान से देखिएगा इस चीज़ को, आपको बहुत कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक पैटर्न्स क्रिएट हुआ। वो पैटर्न्स क्या है, यहाँ पे देखिए एक क्या बना, एक कप बना, और इस कप के बाद यहाँ पे क्या बना, एक छोटा सा हैंडल्स बना। तो कप के बाद एक छोटा सा हैंडल्स क्रिएट हुआ और एक cup with handle pattern create हुआ। तो यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुआ और ब्रेकआउट कंफर्म भी हो गया। तो मेरे हिसाब से एंटी लेवल्स यहाँ पे बन चुके हैं। अगर मैं एंटी लेवल से मार्किंग करूँ कि यहाँ पे टारगेट कितना हो सकता है, तो टोटली जो टारगेट बनेगा, अगर मैं इस इसको यहाँ पे ऊपर बैठा दूँ तो अराउंड थर्टीन परसेंट का, साढ़े साढ़े तेरह परसेंट का गेन मिल सकता है। और टारगेट रेशियो जो होगा, टारगेट मतलब जो प्राइस होगा 2958। देखिए टारगेट रेशियो इसका मतलब ये नहीं मैं आपको ये बता रहा हूँ कि कल जाके बाई कर लीजिएगा और इस तरीके से टारगेट को फॉलो करिएगा। ये मेरा टारगेट है, मैं मेरे टारगेट के हिसाब से चल रहा हूँ, आप इसके ऊपर रिसर्च करके काम करना। तो यहाँ पे शानदार एक कप विथ हैंडल पैटर्न्स बना और उसको ब्रेक भी किया, कंफर्म भी किया। तो मेरे हिसाब से एक बुलिश ट्रेंड तो जरूर दिखेगा। तो आपका क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है कोफोर्ज। देखिए कोफोर्ज एक आईटी सेक्टर में बिलोंग करने वाला कंपनी है। तो इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो कोफोर्ज एक एक बड़ा सा कंपनी है और सबसे बड़ी बात कोफोर्ज एक ऐसे कंपनी है जो ग्लोबली मार्केट में भी काम करते हैं और इस कंपनी का प्रोजेक्ट टॉप ट्वेंटी इंडियन सॉफ्टवेयर एक, जो एक जो एक्सपोर्टर्स है उनमें से कोफोर्ज का भी नाम है। और एक कंपनी यूके, ऑस्ट्रेलिया, साथ ही साथ सिंगापुर, यूएस, जर्मनी, थाईलैंड, बड़े से बड़े कंट्रीज को कंपनी खुद को खुद का प्रोडक्ट सेल आउट करते करते हैं। कंपनी के बारे में डिस्कशन करूँ तो कंपनी में बहुत बड़ा यहाँ पे पॉजिटिविटी देखने को मिलेगा। R O C R O best है, कंपनी का पी रेशियो भी इंडस्ट्रीज पी रेशियो के आसपास है। कंपनी का मार्केट कैप भी देखिए थर्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास है। कंपनी के डेप्थ के बारे में बात करूँ तो बहुत कम है डेप्थ, ना के बराबर आप बोल सकते हैं। कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस में एक चीज़ आपको दिखेगा कि इस खराब सिचुएशन में भी आईटी, आईटी सेक्टर में इस खराब सिचुएशन के कारण भी, भी मतलब कंपनी के ऊपर प्रेशर होना चाहिए था, मगर यहाँ पे कुछ उतना प्रेशर देखने को नहीं मिला। और कंपनी के देखिए एक्सपेंस को मेंटेन करने के बाद कंपनी इस बार हाईएस्ट प्रॉफिट जनरेट किया 745 करोड़ के आसपास। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर एक बुल स्टडी आपको देखने को मिलेगा। इसका सेल्स ग्रोथ भी ठीक है, प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक है, रिटर्न ऑफ इक्विटी भी ठीक है और सीएजीआर का परसेंटेज भी ठीक है। 10 साल में कंपनी 34%, 5 साल में 35%, 3 साल में 43%, एक साल में 44%। ओवरऑल बात करूँ तो 35% के ऊपर आपको रिटर्न, एवरेजली रिटर्न कंपनी सालाना आपको दे चुके हैं। तो इस कंपनी के ऊपर इसलिए इन्वेस्टर भी देखिए बड़ा माल उठा कर रखा। एफआईएस ने तो सबसे ज़्यादा और डीएस ने तो सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स उठा लिया, क्योंकि उसको पता है इस कंपनी किस तरीके से धमाका करने वाले हैं।
तो कोफोर्ज के बारे में बात करूँ तो देखिए एफ I S और डी एस के बारे में बात करूँ तो एफ I S के पास साढ़े तेरह परसेंट, तेरह परसेंट होल्डिंग्स था, आज बन चुके हैं ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास होल्डिंग्स। और डी एस के पास साढ़े सात परसेंट का होल्डिंग था, आज बन, बन चुके हैं thirty seven point two zero percent का होल्डिंग। तो ओवरऑल यहाँ पे एक पॉजिटिविटी हमेशा इस कंपनी के ऊपर देखने को मिला है। तो कोफोर्ज के ऊपर मैं अगर म्यूचुअल फंड वाले के बारे में बात करूँ, देखिए मई मंथ में तगड़ा बाइंग किया गया था और जून मंथ में बाई तो किया गया मगर छोटा मोटा बाई किया गया, मतलब ज़्यादा सेल किया गया, बाई कम है, फिर भी बाइंग पॉजिटिव है। कंटिन्यूसली कंपनी के ऊपर देखिए बाई होता जा रहा है, तो एक बिग पॉजिटिव साइन है इस कंपनी के ऊपर। तो मेरे हिसाब से इस कंपनी के ऊपर फोकस रखना जरूरी है। रही बात इसका चार्ट पैटर्न का, तो मैं टेलीग्राम में भी आपको पहले ही मेंशन कर चुका हूँ। जो रेंज यहाँ पे क्रिएट हुआ वो रेंज देखेंगे तो यहाँ पे कप विथ हैंडल पैटर्न्स बना। तो कप विथ हैंडल पैटर्न्स बनने के बाद यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुआ और देखिए कंपनी किस तरीके से तेजी से ऊपर जा रहा है। और मेरे हिसाब से five hundred, sorry, five thousand eight hundred ये जो टारगेट है, इस टारगेट को इजीली वो अचीव करेगा। जब यहाँ पे ब्रेकआउट बना था, मैं एज ए एजुकेशन पर्पस में मैं आपको टेलीग्राम में भी शेयर किया था। तो यहाँ पे देखिए टारगेट जो परसेंटेज होगा वो थर्टी परसेंट का गेन यहाँ पे आपको मिल सकता है। तो उसी रेंज में कंपनी का लाइफ टाइम हाई भी है, तो मेरे हिसाब से इजीली उस लेवल तक वो अचीव करेगा, क्योंकि उसके आगे कोई भी सपोर्ट, सॉरी रेजिस्टेंस देखने को नहीं मिला है। बाकी आपके क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करना। और हाँ, कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो भी यहाँ पे पब्लिश होने वाला है। क्वार्टरली रिजल्ट आपको कब मिलेगा? ट्वेंटी थर्ड सॉरी कंपनी का रिजल्ट मिलेगा ट्वेंटी जुलाई में। तो ट्वेंटी जुलाई में कंपनी का रिजल्ट आने वाला है क्वार्टर वन का। अगर रिजल्ट अच्छा हुआ तो और भी बड़ा धमाका देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में डिस्कस करूँ उसका नाम है VBL, वरुण बेवरेजेस लिमिटेड। तो इस कंपनी के ऊपर हमेशा मैं एक बुलिश ट्रेंड में रहा हुआ हूँ। बहुत पहले से मैंने इन्वेस्टमेंट करके रखा और बहुत बार मैं स्विंग ट्रेडिंग्स भी इस कंपनी के ऊपर लेके रखा हूँ, मतलब ले चुका हूँ। मैं आपके साथ वो स्विंग ट्रेडिंग्स शेयर भी कर चुका हूँ। तो आप देखेंगे तो कंपनी का पी रेशियो बहुत हाई है। इस हाई पी रेशियो के चलते ही कंपनी के ऊपर आज नहीं तो कल थोड़ा सा करेक्शन दिखेगा। तो एक टाइम कंपनी के पी रेशियो सौ के ऊपर चला गया था, तो एक सौ रुपीज़ के भी ऊपर था और आज पी रेशियो की कहाँ पे थे, कहाँ पे है, सिक्सटी के आसपास। इसका मतलब देखिए इस इस जगह पे बहुत टाइम बिताया, इसका मतलब पी रेशियो फिर से ऊपर जाने के लिए वो तैयार हो रहा है। मेरे हिसाब से जो इसका चार्ट पैटर्न बना, मैं आपको पहले भी मेंशन किया था, हायर लेवल में जब चार्ट पैटर्न बनता है तो वहाँ पे कुछ दिनों तक टाइम बिताना चाहिए। तो टाइम बिताने के बाद अगर ब्रेकआउट करे तो बड़ा सा रैली आपको देखने को मिलेगा। तो कंपनी के बाकी जो पैरामीटर्स हैं वो बहुत स्ट्रांग है। हाँ, कंपनी का कर्जा है, मगर कर्जा होने के बाद भी कंपनी लगातार खुद का जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो लगातार मेंटेन कर, मतलब यहाँ पे मेंटेन कर रहा है। तो कंपनी के जो प्रॉफिट एंड लॉस है उसके बारे में बात करूँ तो सेल्स का जो डेटा है वो इंक्रीज हुआ, एक्सपेंस का भी जो डेटा है वो भी कम हुआ और टोटल जो नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो लगातार नेट प्रॉफिट को वो क्या किया, यहाँ पे इंक्रीजिंग किया। तो मेरे हिसाब से अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट को यहाँ पे कंपनी ने मेंटेन किया।
तो कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है, कंपनी का जो प्रॉफिट ग्रोथ है, कंपनी का जो सी एच परसेंटेज है और रिटर्न ऑफ इक्विटी है, सब कुछ यहाँ पे पॉजिटिव में देखने को मिला है। मेरे हिसाब से एक बिग जर्नी अभी भी बाकी है, तो उस बेसिस में कंपनी के ऊपर फोकस रखिएगा। कंपनी के दो पॉइंट्स मुझे बेस्ट लगा। कंपनी का जो कर्जा है, कंपनी इस बार कोई भी कर्जा नहीं लिया और कर्जा मिटाने का तो कोई बात ही नहीं है, क्योंकि पहले जो कर्जा लिया था उस कर्जे को ईजिली कंपनी मिटा चुके हैं। तो रही बात कंपनी के चार्ट पैटर्न का, उसके बारे में बात करूँ तो वीबीएल का जो चार्ट पैटर्न बना, तो मैं आपको बार बार मेंशन किया कि यहाँ पे ब्रेकआउट होने के बाद एक जर्नी करने के बाद वो रिट्रेसमेंट करेगा। तो रिट्रेसमेंट करने के बाद देखिए धीरे धीरे करके वो ऊपर जा रहा है। तो शेयर का नेचर ही ऐसे होता है, जब शेयर लाइफ टाइम हाई के ऊपर होते हैं तो वो डायरेक्टली ऊपर नहीं जाएगा। अगर कोई शेयर लगातार भाग रहा है तो सोचना उस कंपनी के ऊपर कुछ बड़ा अनाउंसमेंट हुआ इसलिए भाग रहा है, नहीं तो उस कंपनी के ऊपर ऑपरेटर उसको ऊपर लेके जा रहा है, कभी ना कभी उसको डंप करेगा। तो जब कोई कंपनी वॉल्यूम करके टाइम बिताने के बाद ऊपर जा रहा है तो सोचिए उसमें एक बड़ा सा रैली आपको दिखेगा। तो मैं इंतजार कर रहा हूँ इस लेवल ब्रेकआउट होने का। तो ये इस यहाँ पे कंसोलिडेट किया और ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे बड़ा धमाका दिखेगा, क्योंकि मैं आपको मेंशन किया था इस रेंज को अगर ब्रेकडाउन करे और नीचे आए तो एक बड़ा सा फॉल आपको डाउन साइड में देखने को मिलेगा। मगर उसको ब्रेकडाउन तो किया था, सस्टेन नहीं कर पाया, नेक्स्ट डे में ही उसको ऊपर क्लो-, ऊपर क्लोजिंग दिया। इसका मतलब जो स्ट्रेंथ है बायर के लिए है, सेलर के लिए नहीं है। तो नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूं, आप देखेंगे जो इस कंपनी का नाम है एसेंस स्पेशलिटी के फिल्म लिमिटेड। तो एसेंस स्पेशलिटी फिल्म लिमिटेड जो है वो एक पाइप्स मतलब प्लास्टिक पाइप्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। और इस कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी, अ, जो इस कंपनी का जो ग्रोथ है वो ग्रोथ किस तरीके से हुआ आप देखेंगे तो शेयर कैपिटल के बारे में बात करूँ तो कंपनी का, अ, कंटिन्यूसली देखिए शेयर कैपिटल बढ़ते जा रहा है और उसके साथ साथ कंपनी का रिजर्व भी बढ़ते जा रहा है। तो कंपनी में एक ग्रोथ देखने को मिला है। और उसके साथ प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ, कंपनी इस बार हाईएस्ट प्रॉफिट एंड प्रॉफिट दिखाया है। तो इस वजह से कंपनी ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया। वो डिसीजन क्या है मैं आपको बता दूं, कंपनी ने खुद का जो फेस वैल्यू दस रुपया है उसको पाँच रुपये करने वाले हैं। इसका मतलब एक के बदले आपको दो शेयर कंपनी यहाँ पे देने वाला है। तो एज ए स्प्लिट के हिसाब से कंपनी के ऊपर अनाउंसमेंट हो चुके हैं। तो जल्द से जल्द इसका डेट आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से कंपनी के ऊपर निवेश करने से पहले जरूर रिसर्च करके काम करना। तो मेरे जो वीडियो है वो टोटली एजुकेशन पर्पस में है, कोई बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं। आप प्लीज़ एक बार रिसर्च करके ही काम करना। तो मिलते हैं इसी तरीके से कुछ नया वीडियो लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए।